हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani। हम पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ क्लास की Business Studies। चैप्टर हमारा कंटिन्यू चल रहा है Consumer Protection का। वीडियो नंबर सेवन से हम टॉपिक को कंटिन्यू करते आ रहे हैं Consumer Protection Act 1986। इस एक्ट के अंडर में हम कुछ Provisions स्टडी कर रहे हैं। Provisions के अंदर हमने ये जान लिया है consumer का मीनिंग क्या होता है, एक consumer किस बिहाफ पर केस फाइल कर सकता है, मतलब ग्राउंड of कंप्लेन के अंदर हमने पांच छोटे-छोटे टॉपिक स्टडी किए हैं। तो इन दोनों टॉपिक्स के लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। अब हम स्टडी करने जा रहे हैं टॉपिक नंबर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स and seven. तो टॉपिक नंबर जो थ्री है वो है 3 tier judicial machinery. इसके अंदर हम ये देखेंगे कि एक consumer केस फाइल किस अकॉर्डिंग, कौन सी कंडीशंस के अकॉर्डिंग कहां कहां फाइल कर सकता है, क्योंकि Consumer Protection Act 1986 के अकॉर्डिंग कुछ कोर्ट्स एस्टेब्लिश किए गए हैं, कुछ न्यायालयों की स्थापना की गई है, जिसमें है डिस्ट्रिक्ट फॉर्म, स्टेट कमीशन और नेशनल कमीशन। इस टॉपिक के बारे में हम बहुत अच्छे से डिटेल में आगे आने वाली वीडियो में जानेंगे। अब हम जान लेते हैं हमारा सेकंड टॉपिक जो है complaint disposal period. मतलब कंप्लेन अगर किसी कस्टमर ने की है, किसी consumer ने अगर कंप्लेन की है, तो उसकी शिकायत का निवारण कितनी जल्दी होगा। तो Consumer Protection Act 1986 के अकॉर्डिंग अगर कोई consumer शिकायत करता है, कंप्लेन करता है, तो उसकी शिकायत बहुत जल्दी सुलझा दी जाती है, बहुत स्पीडली। तो नॉर्मल सिचुएशन के अंदर कंज्यूमर्स की कंप्लेन को तीन महीने के अंदर सोल्व कर दिया जाता है। पर कोई ऐसा केस है, स्पेशल केस है, मान लो हमने प्रोडक्ट की चेकिंग करनी है, लैब के अंदर उसकी टेस्टिंग होनी है, तो उस केस के अंदर मैक्सिमम टाइम पीरियड कितना है, सिर्फ पांच महीने। तो मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, नॉर्मल सिचुएशन के अंदर उसकी शिकायत का निपटारा मैक्सिमम तीन महीने में कर दिया जाता है। अगर प्रोडक्ट की टेस्टिंग होनी है कहीं पे तो मैक्सिमम टाइम पीरियड कितना है, पांच महीने। तो देखा जाए तो Consumer Protection Act 1986 consumers के लिए बहुत अच्छे से काम कर रहा है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है कि who can file complain, complain कर कौन-कौन सकता है। एक consumer कंप्लेन खुद कर सकता है, एक रजिस्टर्ड consumer एसोसिएशन भी कंप्लेन कर सकती है। जरूरी नहीं है कि consumer इसका मेंबर हो, एक रजिस्टर्ड consumer एसोसिएशन भी कंप्लेन फाइल कर सकती है। वन और मोर कंज्यूमर्स, मान लो दस consumer ऐसे हैं जिनको कॉमन नुकसान हुआ है, अब उन सबको कॉमन बेनिफिट लेना है, तो वो लोग मिलकर भी कंप्लेन फाइल कर सकते हैं।
सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, ये लोग भी कंप्लेन फाइल कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारी बात आती है against whom can the complaint be filed, किस किस के अकॉर्डिंग हम केस फाइल कर सकते हैं। टॉपिक नंबर वन, अगर प्रोडक्ट डिफेक्टिव है, गुड्स अगर डिफेक्टिव हैं तो क्या करोगे आप? बेचने वाले के अगेंस्ट केस कर सकते हो या मैन्युफैक्चरर जिसने गुड्स को बनाया है, प्रोड्यूसर कह सकते हैं हम। तो अगर प्रोडक्ट डिफेक्टिव है तो सेलर या मैन्युफैक्चरर किसी के भी अगेंस्ट आप केस फाइल कर सकते हो। अगर डेफिशिएंसी of सर्विसेज है, सर्विसेज में अगर कमी रही है तो केस आप किसके अगेंस्ट करोगे? जिसने आपको सर्विस प्रोवाइड की है। यहाँ पे सर्विसेज में कमी होने का क्या मतलब है? इम्परफेक्शन of सर्विसेज, शॉर्टकमिंग, दोष है, मतलब प्रोडक्ट सर्विस के अंदर, सर्विस में क्या है? दोष है, क्वालिटी नहीं है, नेचर नहीं है, जिस परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग देनी चाहिए थी आपको, जिस मैनर में आपको देनी चाहिए थी वो नहीं दी, इनएडिक्वेसी है। तो अगर सर्विसेज में कमी है तब भी आप सर्विस प्रोवाइडर के अगेंस्ट केस फाइल कर सकते हो। अब बात आती है कि कंप्लेन करने की फीस कितनी होगी। तो जब भी कोई consumer केस फाइल करता है तो उसके साथ एक नॉमिनल फीस फिक्स की हुई है जो हमको डिपॉजिट करानी ही होती है। हर कंप्लेन के साथ मिनिमम कोई अमाउंट फिक्स किया हुआ है, वो डिपॉजिट कराना ही होता है। पर इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं अगर, तो वो पे नहीं करने होते, जैसे कोर्ट की फीस, कुछ अदर एक्सपेंसेस हैं तो वो consumer को पे करने की जरूरत नहीं होती। तो कंप्लेन करने की क्या फीस है? सिर्फ जब आप कंप्लेन करोगे तो उसके साथ एक अमाउंट फिक्स किया हुआ है, वो हमको डिपॉजिट कराना होता है। पर इसके अलावा जो भी एक्सपेंसेस हैं, चाहे वो कोर्ट की फीस है चाहे कुछ और एक्सपेंसेस हैं, वो consumer को पे करने की जरूरत नहीं होती है। तो इस वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया? 3 tier judicial machinery, जिसको हम आगे आने वाली वीडियोस में डिटेल में स्टडी करेंगे। फिर हमने डिस्कस किया कि कंप्लेन कितने टाइम में सोल्व हो जाती है, नॉर्मल टाइम पीरियड में तीन महीने, मैक्सिमम टाइम पीरियड पांच महीने। फिर कंप्लेन कौन-कौन फाइल कर सकता है, consumer association, central government, state government, consumers का ग्रुप केस फाइल कर सकते हैं। कंप्लेन किस-किस के अगेंस्ट की जा सकती है, सेलर, मैन्युफैक्चरर और सर्विस प्रोवाइडर। फिर बात आई कि कंप्लेन करने की फीस क्या है, मिनिमम अमाउंट है, एक डिपॉजिट करानी होती है, कुछ एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस अगर हैं तो consumer को वो पे करने की जरूरत नहीं होती। तो नेक्स्ट वीडियो में अब हम इस Provisions के अंडर का हमारा एट्थ टॉपिक रिलीफ या रिमेडीज कंज्यूमर्स को क्या अवेलेबल होते हैं, नो नाइन छोटी-छोटी बातें हैं जो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक्स को भी आप बहुत अच्छे से स्टडी कीजिए। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।